हेलो दोस्तों, मैं sarabjit और आप कैसे हो? यहाँ पे आज हमने डिप बनाई है। ये मेरे पास सालसा डिप है। जैसे कि बच्चे nachos खाना बहुत पसंद करते हैं तो उसके साथ ये जो डिप होती है बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त अच्छी लगती है बच्चों को। और इसको बनाने का जो तरीका है बहुत ज़्यादा आसान है। घर में पड़ी चीज़ों से हम इसे रेडी कर लेंगे। और जो मार्केट में डिप होती है उसमें काफ़ी तरह के केमिकल्स प्रिजर्व करने के लिए डाले जाते हैं। तो आज हम इसे केमिकल फ्री बनाएंगे और इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हो। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। यहाँ पे हमने टमाटर लिए हैं चॉप करके। इनको ये मैंने तीन टमाटर लिए हैं, इनको मैंने बारीक चॉप कर लिया है बिल्कुल। और इसके साथ अब हम डालेंगे आधी शिमला मिर्च कटी हुई, आधी से एक शिमला मिर्च आप इसको बारीक चॉप करके डाल लें। यहाँ पे एक छोटे साइज़ का प्याज, उसे भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है। बिल्कुल इसकी जो चॉपिंग है बिल्कुल बारीक करनी है। यहाँ पे सब्जियाँ बिल्कुल मोटी नहीं काटनी है। अब यहाँ पे अदरक की पेस्ट डाल देते हैं और यहाँ पे हम दो से तीन हरी मिर्च काट कर इसके अंदर डाल देंगे। हरी मिर्च अगर ज़्यादा स्पाइसी है तो थोड़ी कम डाल लें। यहाँ पे हम इसके अंदर डालेंगे धनिया और जो अदरक है उसके साथ मैंने लहसुन को भी थोड़ा सा पीस लिया है। थोड़ा सा लहसुन डाला है, बहुत ज़्यादा नहीं, एक क्लोव डाली थी क्योंकि वो बहुत ज़्यादा फिर हो जाएगा उसका टेस्ट, इतना ज़्यादा नहीं करना है, बस एक क्लोव डालनी है। यहाँ पे हमने चीनी डाल दी है पीसी हुई आधा चम्मच और इसके अंदर आधा चम्मच से थोड़ा कम नमक डालेंगे हम इसके अंदर। अब इसके अंदर मैं थोड़ी सी काली मिर्च डाल रही हूँ, काली मिर्च से टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। यहाँ पे हम इसके अंदर डालेंगे ओरेगैनो। आप कोई भी oregano, plain oregano, pizza oregano कोई भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा वन फोर्थ टी स्पून डालना है। और यहाँ पे हम इसके अंदर तीन से चार चम्मच डालेंगे टमाटो केचप के। तीन से चार चम्मच डालने के बाद यहाँ पे हम एक से डेढ़ चम्मच हम इसके अंदर सिरके का डाल देंगे। ये मेरे पास छोटा चम्मच है तो मैंने यहाँ पे थोड़ा डेढ़ चम्मच डाला है, अगर बड़ा चम्मच होगा तो एक डालेंगे। तो लीजिए इसे कर लेते हैं अच्छी तरह मिक्स। और इसके अंदर कलर के लिए हम डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। अगर आपके पास चुकंदर हो तो उसे थोड़ा सा चॉप करके भी डाला जा सकता है, उससे कलर बहुत अच्छा आएगा। मैं यहाँ पे थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ, इससे इसका कलर बहुत अच्छा आ जाएगा, लेकिन इसमें टेस्ट नहीं चेंज होगा क्योंकि टेस्ट इसमें नहीं होता है, लेकिन इसमें कलर ही आता है। तो यहाँ पे अगर आप स्पाइसीनेस के लिए लाल मिर्ची डालना चाहते हो वो भी थोड़ी सी डाल लें। अब देखिए ये हमारी सालसा डिप रेडी हो गई है। इसके अंदर हम थोड़ा सा ऑलिव ऑयल डाल देंगे। ये मेरे पास एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल है, एक चम्मच के करीब इसके अंदर डाल देते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो यहाँ पे बटर का यूज़ आप कर सकते हैं और इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे रेडी है ये हमारी सालसा डिप। अब हम इसे निकाल लेंगे एक बाउल में। पहले हम आधी डिप को साइड में करते हैं, आधी डिप को निकाल कर हम इसी तरह यूज़ करेंगे और आधी डिप को हम दूसरे तरीके से बनाएंगे। वो जो दूसरा तरीका है वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी इसको कर देगा। इसे हम पहले साइड में रखेंगे और दूसरे तरीके से इसको तड़का लगाते हैं। तो यहाँ पे मैंने पैन गर्म होने के लिए रख दिया है। पैन थोड़ा गर्म हो जाएगा, इसमें हम एक चम्मच ऑयल का डालेंगे। ऑयल को अच्छी तरह आपने गर्म कर लेना है बिल्कुल।
तेल आपने बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस एक ही चम्मच डालेंगे और एक चम्मच डालने के बाद ये जो डिप है इसको इसके अंदर डालकर हम पकाएंगे। इसे हमने तीन से चार मिनट सिर्फ पकाना है, उसमें उसके बाद ये हमारी डिप रेडी हो जाएगी। अब इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा टमाटो केचप ज़रूर डालेंगे, उससे इसका टेस्ट और अच्छा हो जाएगा। जो मार्केट वाली होती है उसमें जो बहुत सारे प्रिजर्वेटिव डाल देते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच बटर डाला है। अगर आपके पास बटर नहीं है तो यहाँ पे आप देसी घी का यूज़ कर सकते हैं और नॉर्मल जो घी होता है वो वो भी डाल सकते हैं और इसे स्किप भी किया जा सकता है। अब इसे हम अच्छी तरह मेल्ट कर लेंगे और दो से तीन मिनट अच्छी तरह लो फ्लेम पे पका लेंगे, तब ये हमारी डिप रेडी हो जाएगी। यहाँ पे मैं टमाटो केचप डाल रही हूँ इसके अंदर, दो से तीन चम्मच आप टमाटो केचप के डाल दीजिए, उससे इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा। लीजिए ये हमारी डिप ऑलमोस्ट अब रेडी हो गई है। एक मिनट तक पका लेते हैं और फिर हम इसे सर्व करेंगे। तो आप देख सकते हैं एक मिनट के बाद ये डिप हमारी कितनी अच्छी लग रही है देखने में। निकाल कर इसको एक बाउल में रखते हैं और इसे बच्चों को सर्व करेंगे। nachos के साथ दे दें आप या फिर पराठे के साथ भी दे सकते हैं, तो उनको ये बहुत पसंद आएगी। लीजिए ये हमारी दो तरह की सालसा डिप बनकर रेडी हो गई है। मार्केट से सालसा डिप लाने की बजाय आप घर पे बनाइए, उनको बहुत मज़ा आएगा खाने में। और ये बहुत ज़्यादा हाइजीनिक तरीके से आपने बनाई है और घर की चीज़ों से बनाई है। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे मिलते हैं किसी नई Recipe के साथ।